ओम शांति। आपका प्रश्न है, लोहड़ी का संगम युग के साथ क्या संबंध है? लोहड़ी और संगम एक ही बात है। लोहड़ी तब मनाई जाती है जब ऋतु परिवर्तन होता है। यहीं से दिन में जो छोटा दिन था बड़ा होना शुरू हुआ, ऋतु में परिवर्तन आया और वहां भी कल्प में परिवर्तन आया। अब इस लोहड़ी के अंदर जो हम करते थे वो उसका प्रतीकात्मक रूप है। लोहड़ी पर क्या करते हैं कि जंगल से वेस्ट चुन करके लाते हैं, ढूंढ करके लाते हैं, इकट्ठा करके लाते हैं। घर में भी जो वेस्ट पड़ा है वो सारा इकट्ठा करते हैं, निकालते हैं और उसे जलाते हैं। जैसे बुढ़िया है उसके चरखे को जलाना शुभ समझते हैं। चरखा जलाने के लिए आज नया चरखा बना के लाते हैं, चरखा है नहीं ना, परंतु चरखे के जलाने के पीछे मकसद था कि पुरानी चीजों को जलाना। पुरानी हो गई हैं, वेस्ट हो गई हैं, घर में पड़ा हुआ है, उन सबको जलाना। तो परमपिता परमात्मा भी कहते बच्चे अपने अंदर जो व्यर्थ विचार, नेगेटिव विचार जो आपके जीवन के अंदर नुकसान पहुंचाने वाले हैं, उन सबको जला दो, उन सबको जला दो। जैसे वो जल जाएंगे आपका जीवन श्रेष्ठ बन जाए। इस लोहड़ी का संबंध महाभारत के साथ भी दिखाते हैं। महाभारत में दिखाया है कि पांडव जब अज्ञातवास में थे, जंगलों में भटक रहे थे, वनवास मिला था उनको, तो जंगलों में भटक रहे थे तो उन्हें वहां कोढ़ हो जाता है।
तो उन्होंने उस समय जंगल के वेस्ट को इकट्ठा किया और उसको जलाया। जो कांटे थे, झाड़ियाँ थी, जो भी उनको मिला, उन सूखी हुई लकड़ियाँ, उन सबको जला करके उसकी राख अपने शरीर पर मली और उसके गर्म पानी से स्नान भी किया, जिससे उनका कोढ़ ठीक हो गया। इसलिए अब भी उसकी राख को महत्व दिया जाता है और उसमें गर्म पानी करके स्नान करने का भी नियम रखा जाता है। तो इस प्रकार से ये लोहड़ी का समय आता है। तो संगम के साथ उसका सीधा संबंध है कि परमात्मा आकर हमारे वेस्ट नेगेटिविटी को नष्ट खत्म करा के हमारे जीवन में श्रेष्ठता को लाते हैं। इसी प्रकार हमने भी अपने जीवन संसार के अंदर तो ये दुनिया लोहड़ी मनाते थे, चेंज कर अपने को श्रेष्ठ बनाना है, तो हमारा जीवन ऑटोमेटिक श्रेष्ठ होता जाएगा, सुखमय जीवन आएगा, हम स्वस्थ रहेंगे। और अच्छी तरह से समझना हो तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र से संपर्क करें या nine two one three one zero six nine eight six पर केवल व्हाट्सएप करें। ओम शांति।